नमस्कार आप देख रहे हैं बिग नियूज बिग शो मैं हूँ आपके साथ मुकेश राजपूर्ट बिग नियूज बिग शो में आज भी उन तमाम बड़ी खबरों का हम विश्लेशन करेंगे जिनका सरोकार आप से है बिग नियूज बिग शो में बात होगी लोगसभा चुनाओ की सबसे बड़े लोगतंतर के इस पर्व में लोगसभा चुनाओ के पहले चरण के मद्दान के लिए क्या तैयारियां की गई हैं विस्तार से हम आपको बताएंगे बिग नियूज बिग शो में बात होगी आज हर्याना के मुख्य मंत्री नाइप सिंग सैनी और पूर मुख्य मंत्री बनहुरलाल खटर साहब की रैलियों की कि वो किस तरीके से इन रैलियों के जरिये भारतिये जनता पार्टी का दम दिखाने में जुटे हैं बात होगी ब्रिज भूशन शरण की वो क्यूं कोट की शरण में पहुँचे हैं राउज अविन्यू कोट का दर्वाजा उन्होंने क्यूं खट-खट आया है और बताएंगे कि 26 अपरेल को कोट ने ब्रिज भूशन को दुबारा क्यों बुलाया है इसके इलावा हम बात करेंगे सेना की सेना ने जो नकसलवाजियों के खिलाफ बड़ा ओप्रेशन किया था इसको लेकर क्या सवालात उठ रहे हैं इसको भी हम विस्तार से जानेंगे और बिग न्यूज की सबसे बड़ी खबरों में से एक रहेगी कि हर्याना के जो गैर मानेता प्राप्त स्कूल हैं उन स्कूलों का अब क्या होगा क्योंकि गैर मानेता प्राप्त स्कूलों को लेकर हर्याना सरकार अब काफी सक्त नजर आ रही है लेकिन सबसे पहले बात करते हैं बिग न्यूज बिग शो में किसान आंदोलन की किसान आंदोलन पंजाब में इस वक्त चल रहा है किसान फिर से संबू बॉर्डर के करीब रेलवे ट्रैक पर बैठ गए हैं और किसानों ने रेल रो को आंदोलन का आहवान किया है अब जो शंबू बॉर्डर है यहां से जो जो रेलें जाती हैं उनकी आवाजाई ठप हो गई है यात्री तरह इमाम मचा रहे हैं यह जो इलाका है इससे नाकेवल पंजाब दिल्ली से जूड़ता है मुंबई से जूड़ता है कलकर्ता से जूड़ता है और आगे की बात करें तो जम्मू कश्मीर तक इसी लाइन के माध्यम से रेल गारियां चलती है तो अब रेल रो को आंदोलन का जो असर है वो पूरे देश में किस तरीके से देखने को बल रहा है और अब किसान इस अंदोलन को दोबारा से करने के लिए क्यों उतारू है इसका आमजनता पर क्या फरक पड़ेगा और राजनीती में इसका क्या फरक पड़ेगा ये जानने की कोशिश है बिग नियूज बिग शो की ये पहली बिग रिपोर्ट पंजाब में किसानों का रेल रोको अंदोलन जारी है किसान पंजाब में शंभू रेलवे स्टेशन पर बैठे हैं जिससे अमरित्सर दिल्ली और दिल्ली अमरित्सर रेल मार्ग बंद है इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किसान आंदुलन के चलते अंबाला कैंट रेलवे स्टेशन पर यात्री परेशान है यात्री स्टेशन पर ही दो दिन से फसे हैं और स्टेशन पर ही आराम करते दिख रही हैं यात्रियों को रेलवे स्टेशन पर ही अपने सामान के साथ सोते देखा जा सकता है रेल यात्रियों का कहना है सरकार और किसानों के लडाई में वो पिस रही हैं उन्होंने सरकार से इस ओर ध्यान देने की गुजारिश की सरकार बज़े से बैठे हुए हैं तो बोलता है कि जो आएगी की ना आएगी मेरा पता नहीं इसको बाद हम क्या करें वही रेल विभाग पंजाब सरकार की तरफ देख रहा है कि वे कब किसानों को ट्रैक से हटाएंगे अंबाला रेल मंडल से 13 ट्रेने रद कर दी गई है छे ट्रेने बीच रास्ते में रद करनी पड़ी है रेलवे के 85 ट्रेनों के रूट बदल दिये है रेलवे का कहना है आंदूलन लंबा चला तो जम्मू कश्मीर में तेल की सप्लाई में दिक्कत आएगी देखे कल लगबग 12 बजे से किसान बैठ है जिसमें अभी तक लगबग 13 ट्रेने रद की जा चुकी हैं और इसके अलावा छे गाड़ियां शॉट पर मिनेट और शॉट ओरिजिनेट हुई हैं और लगबग 85 गाड़ियां जो हैं वो डाइवर्ट होके अंबाला चंडीगड सानेवाल होते हुए लुद्याना की तरफ चा रही हैं डाउन की गाड़ियां बहुत सारी गाड़ियां ऐसी हैं जो धूरी जाखल मिसार होते हुए दिल्ली या अलग लग डेस्टिनेशन पर जा रही हैं कुल मिलाके अभी लगबग 130 से अधिक ट्रे काबिले गौर है कि किसान आंदोलन पार्ट टू के दौरान कुछ किसान गिरफतार किये गए थे इन्हीं की रिहाई की मांग को लेकर 17 अप्रैल से शंभू बॉडर पर किसानों का रेल रो को अनिश्चित कालीन आंदोलन चल रहा है जिसके चलते यात्रियों को कई दिक्कत उसे दो चार होना पड़ रहा है यात्रियों को समझ नहीं आ रहा कि ऐसे में वो क्या करें अपनी मन्जिल की तरफ कैसे जाए सूरिया समाचार के लिए अंबाला से नरेश सैनी के रिपोर्ट हर्याना सरकार का दावा है कि वो शिक्षा का स्तर सुधारने के लिए तमाम कोशिशे कर रही है और आने वाले समय में जो विद्यार्थी हैं जो छात्र हैं उनका भविश्य उज्वल हो इसके लिए कई प्रयास किये जा रहे हैं इसी कड़ी में जो गैर मानेता प्राप्त स स्कूलों को बिलकुल बंद करने का ऐलान भी कर चुकी है अब जो ये गैर मानिता प्राप्त स्कूल है इनके बंद करने का क्या असर पड़ेगा जिन छोटे कस्बों में ये स्कूल चलते हैं वहां के विद्यार्थियों का क्या होगा जो लिस्ट सरकार ने मांगी है उन लिस् हर्याणा में शिक्षा के स्तर को बहतर बनाने के लिए प्रदेश सरकार लगातार कारे कर रही है। हर्याणा शिक्षा विभाग ने ऐसे स्कूलों पर सकती करने के आदेश जारी किये है। हर्याणा शिक्षा विभाग ने जारी किये आदेश। उन पर सकती करने के भी आदेश दिये गए हैं। शिक्षा विभाग ने एक पत्र जारी करते हुए जिला शिक्षा अधिकारी और मौलिक शिक्षा अधिकारी से मानिता प्राव और गैर मानिता प्राव स्कूलों की लिस्ट मांगा। जिस आधार पर आगे की कारेवाई की जाएगी। हर्याना शिक्षा विभाग की ओर से नए सेशन के लिए कुछ शर्ते भी लागू की गई है। इन शर्तों को अगर कोई गैर मानिता प्राव स्कूल पूरा करता है तो ऐसे स्कूलों को नए सेशन में एडमेशन की अनुमती दी जाएगी। और यदि कोई स्कूल बिना शर्थ पूरी किये बिना एडमेशन करता है तो वहाँ अपराध माना जाएगा और उस स्कूल पर सक्त कारेवाई की जाएगी महिंदरगड के कनीना में हुए स्कूल बस हाथसे के बाद सरकार एक्शन मोड में है परिवहन और स्कूल सिक्षा बिभाग द्वारा रूल्स और रेगुलेशन को इंप्लीमेंट करने की कवायश शुरू की जा चुकी है इसी कड़ी के अंदर स्कूल सिक्षा विभाग द्वारा गैर माननेता प्राप्त और माननेता प्राप्त स्कूलों की सूची तलब की गई है साथ ही सीधे तोर पर निर्देश दिये गए हैं कि प्रदेश के अंदर तमाम गैर माननेता प्राप्ट स्कूलों को बंद किया जाए आपको बता दें कि स्कूल सिक्षा विभाग द्वारा मान्यता प्राप्त और गैर मान्यता प्राप्त स्कूलों की सूची और उन पर की गई कारवाई की रिपोर्ट हेड आफिस तलब की गई है साथ ही इसकी एक कौपी संबंदित जिला उपायुक्तों को भी भेजी जानी है इसके इलावा यदि हम गैर मान्यता प्राप्त स्कूलों की संख्या का जिक्कर करें तो 282 स्कूलों को चिनहित किया गया है प्रदेश में कोई भी स्कूल अभिभावकों के साथ धुका न कर सके इसके लिए सरकार गैर मान्यता प्राप्त स्कूलों के नाम सारवजनिक भी करेगी साथ ही शिक्ष्या विभाग ऐसे स्कूलों पर कड़ी कारेवाई करेगा आपको बता दे कि हाल ही में कनीना में हुए स्कूल बस हादसे के बाद शिक्षय विभागने सकती करते हुए ये आदेश जारी किये हैं कनीना में हुए स्कूल बस हादसे में 6 मासूमों की मौत हो गई थे और करीब 20 बच्चे घायल हुए थे चंडी गढ़ से रवी चंदेल की रिपोर्ट बिग न्यूस बिख्षो में अब बात करते हैं सेना के उस ओप्रेशन की जो 36 गढ़ के नकसिली परभावित इलाके में किया गया कांकेर में हुआ ये सेना का ओप्रेशन अब राजनितिक गलियारों में चर्चा का विशे बना हुआ है कॉंग्रेस एक बार फिर से सेना के इस एक्शन पर सवाल खड़ा कर रही है और जब कॉंग्रेस सवाल करे और भारतिये जन्ता पार्टी जवाब ना दे ऐसा तो हो इग नहीं सकता कॉंग्रेस के सवालात जो बवाल मचा रहे हैं उसको लेकर भारती जन्ता पार्टी ने क्या जवाब दिया है क्या बताया है देखिए हमारी इस खास रिपोर्ट में 36 गढ़ में पहले चरण की वोटिंग से ठीप पहले एक बड़ा नकसली ऑपरेशन किया देगा जिसमें कांकेर की दक्षन और नारायनपुर के उत्तर इलाखे में बी-सेफ के जवानों ने नकसलीओं के गढ़ पर दवा बोछी पलक झबते हैं बी-सेफ जवानों ने एक के बाद एक नकसलीओं के टॉप लीगर्ज को उन्हीं के ठिकाने पर लिटा थे BSF के इस कारेवाई में 39 नकसलियों के मारे जाने की सूचना है लेकिन अब इस नकसली हमले को लेकर सियासत शुरू हो गई है ऐसा दावा किया जा रहा है कि कॉंग्रेस नेता और 36 गढ़ के पूर्व सियम ने नकसलियों के खिलाफ की गई कारेवाई को परजी बताया है चली आपको भुपेश बढ़ेल का वो बयान सुनवाते हैं जिसको लेकर विवाद बढ़ चुका है और आज दो टूत प्रिया टूप जोगी पिलसास दो टूप जोगी गई है और बड़े अप्सरी गई सभी को चुका तो अम लोगों ही वादी बादी नागवादा में बदकी बादी साफता भादाराद जरकरीया हुए है का पिष्टर भी जिए और तरशी कि अपाशियों को बहुत दर्वे कि दया हैं और नहीं है जे तुन को अपर अपन कि अपन को इंखतार करें एक तरफ कर दान्यां वही कॉंग्रेस नेता सुप्रिया श्रिनेत ने तो 36 गढ़ में मारे गए 29 नकसलियों को शहीद बता डाला ना सिर्फ शहीद बताया बल्कि उनके प्रती अपनी संवेधना भी जताई है अब राज्य की सत्ता रूढ बीजेपी ने कॉंग्रेस की राश्क्रिय प्रवक्ता सुप्रिया श्रिनेत के खिलाब गेट आउट सुप्रिया लिखकर पलटवार किया जिन नकसलियों ने 36 गढ़ महतारी की धर्ती को निर्दोश 36 गढ़ियों के खून से लाल किया है ऐसे बर-बर नकसलियों को शहीद बताकर 36 गढ़ की जनता, पुलिस पर और लोकतंत्र का मजाग बनाने वाली कॉंग्रेस की राश्क्रिय प्रवक्ता सुप्रिया श्रिनेत आपका आगमन इस पावन धर्ती को सुईकार्य नहीं है 36 गढ़ के उप मुख्यमंत्री अरुंड साव ने भी सुप्रिया के बयान पर पलट बार किया और कहा कि नकसलियों को शहीद मानने वाली कॉंग्रेस ने पाँच सार बस्तर में इसी मानसिक्ता से काम किया है मुर्भेड में मारे गए नकसलियों को सहीद कहकर कामरेस पार्टी ने लोकतंत्र पर प्रहार किया है यह देश के सुरक्षा बलों के बहादुरी पर प्रहार है यह च्छतिरगण और बस्तर की जंता पर प्रहार है यह बहुत ही सरमनाग बयान है अब सवाल यही है कि क्या इस समवेदन शील मसले पर भी ये सबूत वाली सियासत जायज है ये चुनावी वक्त है छोटी से छोटी बात का बड़ा मुद्दा बनता है इस दौर में ना दावे नहीं आरोप नए लेकिन कुछ तो ऐसे विशय है जिन्हें सियासत से दूर रखन सकता सूरिया समाचार के लिए योन उत्पीडन मामले को लेकर चर्चा में आये पूर्व कुष्टी संग के अध्यक्ष ब्रिजभुशन शरन ने अब दिल्ली के राउज एविन्यू कोट का दर्वाजा खटकटाया है ब्रिजभुशन ने कोट का दर्वाजा क्यों है और आपको ये भी बताएंगे कि कोट ने उनको अब कौन सी तारीक है आने के लिए का है और ब्रिजभुशन सिंग को ये जो उन्होंने अरजी लगाई है दर्वाजा खटकटाया है इससे उनको रहात मिलने वाली है या फिर आफ़त इस रिपोर्ट के जरीए जानते हैं डबली एफाई के पूर्वध्यक्ष और बीजेपी सांसद ब्रिजभुशन शरन सिंग यौन उत्पीडन मामले की सुनवाई के लिए दिल्ली के राउजवे न्यू कोट पहुंचे ब्रिजभुशन शरन सिंग ने यौन उत्पीडन मामले में आगे की जाच की मांग करते ह हुए अर्जी दाखिल की है कोट ने ब्रिजभुशन शरन सिंग की अर्जी पर फैसला 26 अप्रल तक के लिए सुरक्षित रख लिया है ब्रिजभुशन शरन ने कोट में नई दलील देते हुए कहा कि गटना के वक्त 7 सितंबर 2022 को वो दिल्ली में नहीं थे इसलिए इन आरोपों की जाच की जाए बता दें के विश्व चेंपेंशिप पदक विजेता विनेश फोगाट और दो अन्य पहलवानों ने डेवली एफाई के पूर्व अध्यक्ष ब्रिजभुशन शरन सिंग के खिलाफ यौन उत्पीरन करनी का आरोप लगाया था उनके खिलाफ दिल्ली के जंतरमंतर पर प्रदर्शन भी किये गए थे दिल्ली पुलिस ने ब्रिजभुशन के खिलाफ मामला दर्ज किया था लेकिन जुलाई में स्थानिय कोट से जमानत मिल गई वहीं जब ब्रिजभुशन सिंग ने रामचरित मानस की एक चौपाई को दोहरा दिया उन्होंने कहा कि हो ये वह जो राम रचिरा खा बता दें कि दो दिन पहले ही बीजेपी ने देवरिया से अपने प्रत्याशी के नाम का एलान कर दिया था लेकिन कैसरगंज सीट को लेकर अभी तक पत्ते नहीं खोले हैं पहलवानों ने WFI के पूर्वध्यक्ष ब्रिज भूशन शरण सिंग पर यौन शोशन का आरोप लगाते हुए उनके खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया अभी ये मामला कोट में चल रहा है इसी वजह से बीजेपी फिलहाल इस सीट से किसी भी प्रत्याशी के नाम का एलान करने में जल्द बाजी नहीं दिखा रही है हालांकि कुछ हैसी भी चर्चाएं हैं कि ब्रिज भूशन की पतनी को बीजेपी टिकेट दे सकती है चली आपको बताते हैं कि 2019 के एलेक्शन में किस ने कैसर गंज से बाजी मारी 2019 के लोग सभा एलेक्शन की बात करें तो यहाँ पर मुकाबला एक तरफा हुआ था चुनाओ में भारती जनता पार्टी की तरफ से ब्रिज भूशन शारण सिंग मैदान में उतरे थे वहीं बहुजन समाज पार्टी ने चंद्रदेव राम यादव को टिकेट दिया था इलेक्शन में बसपा और समाजवादी पार्टी का गडबंधन था ब्रिज भूशन शारण सिंग को 5,81,358 वोट मिले तो चंद्रदेव राम यादव के खाते में 3,19,757 वोट आए थे कॉंग्रेस की स्थितिक काफी नाजुक रही और पार्टी के विने कुमार पांडे को महज 37,132 वोट मिले थे चुनाव में ब्रिज भूशन शारण सिंग ने 2,61,601 के वोटों के अंतर से अपने प्रतिद्वन्दी से जीत हासिल की थी ब्रिज भूशन शारण की इस नई अरजी पर राउजमिन कोट अब 26 अपरेल को सुनवाई करेगा ब्रिज भूशन शारण पर लगे आरोपों का फैसला इस अरजी पर सुनवाई के बाद ही कोट द्वारा सुनाए जाएगा खाबिल अगवर है कि कैसर गंज लोग सभा सीट पर पांचवे फेज यानि 20 मई को वोटिंग होनी है यहाँ 26 अपरेल से नामांकन शुरू होगा देखने वाली बात होगी कि ब्रिज भूशन को इस बार बीजेपी चुनावी मैदान में उतारती है या फिर किसी और को मौका देती है साथ ही ये भी देखना होगा कि ब्रिज भूशन को 26 अपरेल को राहत मिलती है या नहीं सूर्या समाचार के लिए दिल्ली से विने सिंग की रेपोर्ट और अब बात करते हैं लोग तंतर के सबसे बड़े पर्व लोग सभा चुनाओं की सबी राजनेतिक दल इसमें जीत हासिल करने के लिए एडी चोटी का जोड लगा रहे हैं कड़ी मेहनत कर रहे हैं और इसी कड़ी में हर्याना के मुख्यमंत्री नाइप सिंग सैनी हों या पूर मुख्यमंत्री मनहोरलाल खटर पर चार लगातार कर रहे हैं एक जगा से दूसरी जगा पर रैलियों के माध्यम से जनता से वोट माँग रहे हैं और अपनी सरकार की उपलबधियां के नवा रहे हैं अब भारतिय जनता पार्टी जिस तरीके से रैलियों पर जोड दे रही है उससे आने वाले समय में क्या वाकी दस की दस सीटें भारतिय जनता पार्टी के खाते में आएंगी क्योंकि एक दिन में तीन से चार रैलियां की जा रही हैं जो बड़े नेता हैं अब देखना यह होगा कि जनता को वो कितना लुभा पाते हैं आज पूरे दिन इन दो बड़े नेताओं ने कहां कहां पे रैलियां की वोट मांगे अपनी सरकार की उपलब्धियां के नवाई देखिए हमारी वुशेश रिपोर्ट हर्याना की दस लोकसभा सीटों को जीतने के लिए सभी राजनैतिक दलों का जोर जारी है प्रदेश में रैलियों की गूंज से जीत की हुंकार भरी जा रही है मुख्यमंत्री नायब सिंग सेनी ने प्रदेश में चुनाव की कमान संभाली है तो वहीं पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल भी चुनावी हुंकार भर रही है लगातार बीजेपी रैलियों का आयोजन कर रही है रैलियों के मंच से 400 पार नारे के साथ प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी की हैट्रिक का दावा किया जा रहा है इसी कड़ी में फरीदाबाद के प्रिथला में बीजेपी की ओर से विजय संकल्प रैली का आयोजन किया गया इस रैली में मुख्यमंत्री नायप सिंग सेनी ने रैली को संबोधित किया प्रिथला में हुई रैली में बीजेपी का कुन्बा भी बढ़ा पूर्व विधायक चंद्र भातिया के बेटे रोहित भातिया ने मंच पर बीजेपी का दामन थामा रैली को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री नायब सिंग सेनी ने बीजेपी को किसान हितैशी पार्टी बताया बाइव जी स्वेक्ती ने पिछले दस वार्टों में लगए तार प्रियस के किसान के लिए देश की महिलाओं को सिसक्ति करण के लिए देश के युवाओं को मजबूती के लिए और भाइयों करीब के चेहरे पर मुस्कान हैं इसके लिए दिन रात करके इस देश को आगे विखे कोना नहीं है जहां विकास नहीं हुआ हो। आज मैं देखता हूँ इंदस वर्थो में एक भी जिला ऐसा नहीं है जीश जिला के अंदर इंदस वर्थो में फोर लेंग रोड़ भायो लोकों के रास्तों को शुखन करने का काम ये नरेंदर मोदी की और डबल इंजन की सरकार ने किया है फरिदाबाद पहुचे मुख्यमंत्री नायब सिंग सेनी ने कॉंग्रेस पर भी जम कर निशाना साधा मुख्यमंत्री नायब सिंग सेनी ने बीजेपी के संकल्प पत्र से कॉंग्रेस में बौक लाहड की बात कही कि नरे नर्मोदी जी ने उनकामों को दस वर्षों के अंदर कर दिया है और भाईयों मैं बताना चाहूंगा कि अभी भारतिय जरुता पार्टी जो संकल्प पत्र भाईयों लेकर के आए है जो मोदी की ग्रंटी का संकल्प है आज ये विपक्स के गमंडी अगटबंधन के लोग भाईयों आज इसको लेकर के बोखडाहट के अंदर है आज उनको मालूम है कि ये संकल्प पत्र में जो मोदी की ग्रंटी है उसको 100% पूरा करेंगे हर्याना के पूर्व मुख्य मंत्री मनोहरलाल ने भी प्रदेश में चुनाफ प्रचार की कमान संभाल रखी है करनाल से लोगसभा उमीदवार बनाए जाने के बाद मनोहरलाल लगातार प्रदेश में रैलियां कर रही है बीजेपी के दस साल के रिपोर्ट कार्ड के आधार पर मनोहरलाल प्रदेश और देश में बीजेपी की हैट्रिक का दावा कर रही है तो वहीं मनुहरलाल कॉंग्रेस के 10 साल में परिवारवाद और बीजेपी के 10 साल में सबका साथ सबका विकास का नाराद दे रही है पानीपत में मनुहरलाल ने क्लस्टर जन्द सभा को संबोधित किया इस मौके पर मनुहर लाल ने कॉंग्रेस के समय से चली आ रही परची खर्ची को बीजेपी सरकार आने के बाद खत्म करने का दावा किया कुछ महीने सुना मैंने बाद मैंने का देख भाई सुनो ये आपका जो बापू बेटे का परवार बच्चों का माता पिता का भाई बहनों का परिवार मेरे परिवार को सुन लो हरियाना के दो क्रोड ब्यासी लाग छेज़ार पांसु पिचान में लोग ये मेरे परिवार है सदस्य है यह सके अडियाना मेरा परिवार है मैं इस परिवार में जो पीडित परिवार है जो थोड़ा पीछे रह गया उसकी सायता पहले करूँगा और उनकी सायता में थोड़ा बहुत अगर दूसरे लोगों का इसा काट के उनको देना पढ़ेगा तो गरीब को पहले मिलेगा उसका अधिकार सरकार पर पहला अधिकार है कॉंग्रेस के समय करप्षन क्या क्या होती थी यानि पचास रुपे से लेकर के हजारों लखों रुपे तक पैसा देना पडता था जितना बड़ा काम उतना ज़्यादा रेट हमने का नहीं वहीं साथ चीज़े पादर्शी होंगी आपका काम होना है तो एक पैसा नहीं लगेगा और नहीं होना है करोड दे दियो तब भी नहीं होना है काम तो सिस्टम से होंगे हमने सिस्टम खड़े किये हर्याना में लोग सभा चुनाव के लिए बीजेपी ने सभी उमीदवारों को उतार दिया है सभी अपना प्रचार प्रसार भी कर रही है कॉंग्रेस अभी भी टिकटों के मंथन में उलजी हुई है कई दौर की बैठकों के बाद भी कॉंग्रेस को उमीदवार नहीं मिल रही है लोग सभा चुनाव के रण में इनेलो और जेजेपी भी पीछे नहीं है जेजेपी ने पाँच उमीदवारों को लोग सभा के रण में उतारा है तो वहीं इनेलों ने भी तीन उमीदवारों का एलान कर दिया है इनेलों की ओर से कुरुक्षेत्र से अभय चोटाला हिसार से सुनैना चोटाला तो अमबाला से गुरप्रीत सिंग को उमीदवार घोशित किया है हर्याना में 25 मई को मतदान होना है चार जून को पता चलेगा कि जनता ने मतदान के लिए किसका राज तिलख किया सूरिया समाचार के लिए फरिदाबाद से दीपक गौतम, पानीपत से सुमित भारतवाज और चंडी गढ़ से रवी चंदेल की रिपोर्ट लोगसभा चुनाओं के लिए पहले चरण की तैयारिया मुकमल हो चुकी है उत्तरपरदेश की आठ सीटें और बिहार की चार सीटें इसमें प्रमुक है इस चुनाओं को लेकर चुनाओं आयोक की क्या तैयारिया हैं और पहले चरण में क्या-क्या खास तैयारियां की गई है और कौन-कौन से बड़े चहरे हैं जो इस पहले चरण के चुनाव में खड़े हुए हैं और उनकी किस्मत दाव पर लगी हुई है देखिए हमारी खास रिपोर्ट लोगसभा चुनाव के पहले चरण के मतदान की तैयारिया मुकम्मल हो चुकी है इस चरण में 21 राज्यों और केंदर शासित प्रदेशों की 102 लोगसभा सीटों के लिए शुक्रवार को वोटिंग होती चलिए आपको बताते हैं कि किन राज्यों की कौन सी सीटों पर पहले फेज के तहट चुनाव होने हैं उत्तर प्रदेश की सहरनपुर, कैराना, मुजफर नगर, विजनौर, नगीना, मुरादाबा, पीली भी और रामपुर सीट राजस्थान के गंगानगर, बीकाने, चूरू, जुन्जनौ, सीकर, जैपुर ग्रामेड, जैपुर, अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर, दौसा और नागौर में मतदान होना है मध्यप्रदेश की सीधी, शहडोर, जबलपुर, मंडला, बालाघाड और चिंदवाडा में मतदान असम के काजीरंग, सोनितपुर, लखीमपुर, डिबुरूकर और जोरहाट में मतदान बिहार के औरंगाबार, गया, नवादा और जमुई में मतदान महराष्ट्र के रामटे, नाकपुर, भंडारा गोंडिया, गढ़ चिरॉली, चिमू, चंद्रपुर 36 गढ़ के बस्तर में पहले चरण के तहत बोट डाले जाएगी जम्मु कश्मीर के उधंपुर में मतदान होगा अरुनाचल प्रदेश के अरुनाचल पश्चिम, अरुनाचल पूर्व सीट पर वोटिंग होगी मेगालाई के शिलॉंग और तुरा में मतदान होगा त्रेपुरा की त्रेपुरा पश्चिम सीट पर मतदान तो वहीं उत्तराखंड की टिहरी गढ़वार, गढ़वार, अल्मोडा, नैनितान, उधम सिंग नगर और हरिद्वार में वोट डाले जाए पुड्डुचेरी में मतदान, तमिलनाडू में सभी 49 सीट पर मतदान, सिक्किम में सभी सीटों पर मतदान, नागा लैंड में सभी सीट पर मतदान, अंडमान और निकुबार में मतदान पश्चिम बंगाल की कूज बिहार, अलिपूर द्वार और जलपाई गुडी में वोटिंग होगे मनिपूर की दोनों सीट पर मतदान होगे वहीं लक्ष्वदीप में भी पहले चरण के तहट वोट डाले जाएंगे बात उत्तर प्रदेश की की जाएंगे नौ जिलों की आठ लोकसभग शेत्रों में 7,689 मतदान केंद्रों के 14,849 मतदैस थलों पर भुगा मतदार पीली भीत के अंतराश्ट्रिय सीमा प्रभावित शेत्र में 11 बैरियर लगा कर चेके सहरनपुर, शामली, मुरादाबाद, विजनोर, रामपुर, मुजफर नगर, पीली भीत के अंतराज्जिय सीमा पर 88 बैरियर लगा कर चेके प्रदेश के सभी जिलों में 2,366 बैरियर लगाए गए अंतराश्ट्रिय और अंतराज्जिय सीमा पर लगे बैरियर पर अतरिक्त CCTV कैमरे लगाए गए 6,018 निरीक्षक, उपनिरीक्षक और 35,750 मुख्य आरक्षी, 24,992 होम गार्ड्स, 60 कमपनी P.A.C. बल और 220 कमपनी C.A.P.A. बल की गई तैना अतरिक्त पोर्स मल्टिप्लायर के रूप में 6,764 ग्राम चौकिदार और 155 P.A.C. जवान भी लगाए गए पहले चरण के चुनाव में 348 फ्लाइंग स्क्वाड टीम, 469 स्टेटिक सर्विलेंस टीम और 55 Q.A.C. टीम बनाए गए प्रदेश में कुल 1824 फ्लाइंग स्क्वाड टीम, 1470 स्टेटिक सर्विलेंस टीम और 469 Q.A.C. टीम का गठन किया गया सोशल मीडिया पर विशेश नजर रखी जा रही है प्रतम चरण में हमने कुल 111 मौडल पोलिंस टेशन आदर्श मद्देस्थल बनाए है 45 समस्त महिला प्रबंदित मद्देस्थल है जिस पर सारे करमचारी महिला करमचारी होंगी 36 युवा कर्मी मद्देस्थल और 32 समस्त दिव्यां कर्मी मद्देस्थल बनाए गए है मद्देस्थलों पर जो भी मद्दाता शाम 6 बजे तक उपस्तित होंगे उनको मतादिकार का प्रयोग उनके द्वारा किया जा सकेगा उनको पर्चियां वित्रित की जाएंगी मद्दाताओं की सुविदा के लिए प्रति एक घर में वोटर गाइड का वित्रण किया गया है प्रथम चरण के जनपदों में 28,44,953 वोटर गाइड हमने वित्रित की है प्रतिम चरण के जनपदों में 27 अक्टूबर 2023 से जब हमारा स्पेशल समरी रिविजन प्रारम हुआ था और 16 अपरेल 2024 तक कुल 11,89,051 मद्दाता फोटो पहचान पत्र जिसको एपिक कहते हैं उनका वित्रण कराया गया है मद्दान प्रतिशत की जानकारी 9 बजे के बाद प्रतेक 2-2 गंटे पर मीडिया को प्रिशित की जाएगी उसको अगर हम डाउनलोड करेंगे उसमें भी जो अधिकारिक मद्दान प्रतिशत है हर 2 गंटे के बाद डाउनलोड उसको आप अपने मॉबाइल पे देख सकते हैं पहले चरण में जिन केंद्रिय मंत्रियों का सियासी भविश्य एवियम में कैद हो जाएगा उनमें नितिन गटकरिय, किरन रिजिजु, सर्बानंद सोनोवार, संजीव बालिया, जितेंद्र सेंग, भुपेंद्र यादा, अर्जुन राम मेगवार और एल मुरुगन शामिल हैं बहरहल पहले चरण के चुनाव प्रचार के दोरान पाटियों के नेताओं में जुबानी शब्द बान खूप चले लेकिन अब वैसला जनता जनारदन का होगा, जिसके लिए सभी पाटियों को चार जून का इंतजार करना होगा सूरिया समाचार के लिए ब्यूरो रिपोर्ट अब बिग न्यूज बिग शो को यहीं पर विराम देने का समय आ गया है लेकिन आप कहीं मत जाईए बने रही है हमारे साथ क्योंकि सूर्य समाचार पर खबरों का सलसला हमेशा की तरह लगातार जारी है बने रहे हमारे साथ